दोस्तो नमुश्कार आदाब सत्रीयकाल नियूज क्लिक के कारिकरम हफते की बात में आपका स्वागत है दोस्तो हफते की बात में आज हम तीन खास ख़बरों की चर्चा करेंगे सबसे पहली हमारी ख़बर है कि उत्तर प्रदेश, हरियाना और उत्तराकंड इन तीन राजियों से एक तरह से यूँ कहा जाए कि जुड़ी हुई कावड यात्रा तीनों प्रदेशों के लोग जादा आते हैं जाते हैं तो ये जो कावड यात्रा है वो 25 जुलाई से शुरू हो रही है ऐसा अभी तक जो सरकारें सबद्द सरकारें हैं जो प्रशासन है उनकी तरफ से जो चीजें सामने आई हैं उनके मुतलिक इस वर्ष 2021 में पहले की तरह कावड यात्रा चलेगी अब ये जो कावड यात्रा है हम सब जानते हैं कि ये हरिद्वार तक और हरिद्वार से फिर वापसी अपने अपने घरों तक लोग जाते हैं लाखों की संख्या में लाखों की संख्या में और वो इतनी भीड इतने गाजे बाजे के साथ जाते हैं कि आपने देखा होगा उसकी तस्वीरें और उसका पूरा का पूरा जो कर्मकांड और पूरा का पूरा जो मिला जलसा उसको आप जो भी कह लें ये चलता रहेगा अगर इस बीच में सद्धुधी आ गई तब तो बहुत अच्छी बात है क्यों मैं सद्धुधी का रहा हूँ क्योंकि 2020 में यानि पिछले वर्ष सद्धुधी आ गई थी और सरकारों ने फैसला किया था कि कोरोना महामारी के मद्दे नजर वो कावड यात्रा को एलाउ नहीं करेंगे लेकिन हमने देखा कि कुम्भ को एलाउ किया गया भी इसके बावजूद कि बहुत बड़ा खत्रा था और आप जानते हैं कि कुम्भ के बाद क्या हालात पैदा हुए दुनिया भर के एक्सपर्ट्स ने माना कि कुम्भ जो मिला था जिस तरह का जमघट लगा जिस तरह के हालात पैदा हुए वो सुपर स्प्रेडर का काम किया कॉरुना की दूसरी लहर के लिए दूसरी वेप के लिए खासकर हिंदी हार्ट लैंड में और एक और जो सुपर स्प्रेडर का काम किया वो था पंचायती राज चुनाओ उत्तर प्रदेश में पंचायतों की चुनाओ उसके बारे में भी कहा जाता है कि कुम्भ मेले की तरह वह भी भायानक था खासकर उस दोर में जो पहला चुना हुआ था पंचायकों का उसमें भारी संख्या में शिक्षकों की मौत हुई ऐसे सिक्षक जो की ड्यूटी पर थे दूसरे और सरकारी कर्मचारियों की मौत हुई यह सब calorie है कुछ के record को सरकार मानती है कुछ का कहती है कि चान्विन करा रही है तो यह मौवज़े का प्रश्ट है तो ऐसे में एक सवाल उठता है कि क्या यह जो कावड यात्रा है जो पिछले साल नहीं निकली कि इस साल निकालने का क्या उचित्त है क्या कावड यात्रा एक ऐसी यात्रा है जिसके बगैर मनुष्यता नहीं रह पाएगी महामारी जरूर है जिसमें मनुष्यता पर गहरा संकट है लेकिन कावड यात्रा नहीं निकलेगी तो मनुष्य का क्या बिगड़ेगा किसी की धार बावना महामारी के प्रसारं से अगर किसी की बहुत संतुष्ठ होती है तो ऐसी XD धार्मिक भावना को आप क्या कहने इत के पिशली बार सरकार ने क्योiß तोbank दो दोस्तों मुझे लगता है कि उत्तरा अखंड और उत्रप्रदेश दोनों जगत चुनाव है और सत्ताधारी दल को राजनीत में धर्म का समागम बहुत अच्छा लगता है। धर्म के राजनीती में और मौझूदा दोर में शायद ही किसी और पार्टी ने किया हूँ। तो हो सकता है कि चुनाव के मद्दे नजर कावर्ड यात्रा को एक जरूरी कदम के रूप में देखा जारा हो कि चलो इसका भी इस्तेमाल कर लो। लोगों की भावना को थोड़ा सहला दो लेकिन अगर तीसरी लहर जिसकी चिंता जाहिर की जा रही है पूरी दुनिया में कि भारत में तीसरी लहर आएगी तो क्या होगा अभी टास्क पोर्स के जो लोग हैं खासकर डॉक्टर विके पाल को मैं सुन रहा था वो ये कह रहे है कि दूसरी लहर अभी खतम नहीं हुई है ये हमने नहीं मानना चाहिए कि दूसरी लहर कोर्ना की खतम हो गई और अगर तीसरी लहर आ गई कांटिनुटी में तो क्या होगा और ऐसे में वैग्यानिक भी उत्तर टुदेश के और बहुत सारे बड़े चिकिचसक पर ये सवाल उसमें लगा है माननी प्रदानमंत्री के फोटो के साथ कि कोर्ना से है कोर्ना से उत्तरा खंड है साउधान तेजी से चल रहा है टीका करण अभियान अब मुझे तो नहीं मालूम कि टीका करण अभियान कहां से तेजी चल तेजी से चल रहा है महाराज से ले करके और तमिल परिक्ताब को कोई चुनोती नहीं दी जा सकती है लेकिन वो बता रहे हैं कि नहीं ठीका करणवियान बहुत तेजी से चल रहा है लेकिन ऐसे दोर में जब कहा जा रहा है कि कोरुणा से उत्राखंड है साउधान तो अगर साउधान है तो कावड यात्रा जैसे भीड भाड व पहने तो भीड से कैसे बचेंगे जब कावड यात्रा निकलेगी कौन से प्रोटोकोल को फालो करेगा कौन क्या आपने कुम्ब मेला में कोई भी प्रोटोकोल फालो किया वहां तो जांच की जो बात उठी थी कौर्णा की कौर्णा की जांच की उसमें भी घोटाला सामने गया तो दोस्तो एक बड़ी ख़बर हमारी ये थी जिस पर चर्चा करना बहुत दूरी लगा उत्तर प्रदेश में एक और बात सामने आई है कि उत्तर प्रदेश में जो राज्य विधी निगम है उसने एक जनसंख्या यूपी जनसंख्या नियंत्रण विध्यक का प्रारू और उत्तर प्रदेश क्या कई और भाजपा साशित राजी भी इस तरह के प्रयास कर चुके हैं पहले उसमें ड्राफ्ट जो कहता है कि दो से अधिक बच्चे पैदा होंगे तो नोकरी नहीं सरकारी नोकरी में दिक्कत आएगी स्थानी निकाव चुनाव नहीं लड़ अंता के बढ़ावा के लिए हैं दुनिया के किसी भी मुल्क में जनसंख्या का जो नियंत्रण है वो लोगों को शिक्षित करके समझदार बना कही संपन हुआ है दंड देकर नहीं लोगों को पनिश्मेंट देकर नहीं लोगों को ड़ा कर धंका कर नहीं अब आप जितने लोग अपने देश में ही जो समझदार लोग हैं जो एजुकेटिड लोग हैं जो समरिद लोग हैं अमीर लोग हैं वो कम बच्चे पैदा करते हैं क्यों कम बच्चे पैदा करते हैं क्योंकि समझदारी आई है क्योंकि उनको ग्यान आया है लेकिन आप देखेंगे क कि जहां ज़्यादा बच्चे पैदा होते हैं, चाहे वो हिंदू हो, मुसल्मान हो, या कोई भी विरादरी का आदमी हो, किसी धरम का, मैं नहीं मानता कि इसमें किसी एक मध़भ के लोग ज़्यादा बच्चा पैदा कर लेते हैं, जहां भी गरीबी है, जहां भी असिक्षा ह जहां भी अज्ञान है वहाँ ज्यादा बच्चा पैदा होते हैं तो अज्ञानता और अशिक्षा से लड़ने के बजाए आप लोगों से लड़ रहे हैं आप लोगों को दंडित करना चाहते हैं किसको फैदा पोँचा रहे हैं अमीर लोगों को क्योंकि चुनाव तब वही लड़ेंगे क्यों कि नोकरियां तब वही पाएंगे तो ये पूरा का पूरा जनसंख्या नियंत्रन का जो खेल है उत्तर प्रदेश के राजेविधिन आयोग का जिसको कि सरकार को रिक्मेंट कर उननीस जुलाई सुना है रखा है उन्होंने डेट की उस सबह तक लोग अपन लिकार को ताहनन करता है और लोगों को दंड देकर जनसंख्या नियंत्रन की बात करता है जो कि संभव नहीं है दोस्तो जो तीसरी खबर हमारी है कि उत्तर प्रदेश के पंचायती राज चुनाव जिस तरह से हो रहे हैं वो हमें राज तंत्र का रास्ता दिखाता है और ल जमले हैं वो पंचायती राज चुनाव में बिलकुल सामने नंगे होकर बिलकुल नेकेट फॉर्म में सामने आ गए हैं मुझे तस्वीरों के बारे में चर्चा नहीं करनी है चाहे लखिम पूर्खिरी की हो या सीतापूर की हो या बाराबंकी की हो कहीं कि किसी की चर्चा ह और वेब मीडिया ने इसको इतने बड़े पैमाने पर दिखाया क्योंकि एक वीडियो पब्लिक के सामने आ गया था और अगर वो वीडियो न होता तो शायद प्रशासन ने कारवाई भी नौ की होती, पुलिस वालों को सस्पेंड भी नौ किया होता, क्योंकि थरस्टे की चुनाव में पहले हुआ, पहले चरण में और इसके बाद फिर डिस्ट्रिक जो प्रेसिडेंट्स के चुनाव में हुआ, वही उसका एक्स्टेंशन दिखाई देता है, ब्लाक के जो चीफ होते हैं, यानि प्रखंड के जो पंचायचीफ होते हैं, उनके नामांकन में जिन की शनिवार को चुनाव हो रहा है, और जब मैं आपसे बात कर रहा हूँ, ये शनिवार के दिन तब भी पता चल रहा है कि अनेक जगहों पर हिंसा के वारदात हो रहे हैं, शाम तक खबर आएगी कि इसमें क्या हुआ, तो दोस्तों ये जो भयावात तस्वीर सामने आ रही है निरविरोध, अपने लोगों को जीताने का, अपने लोगों को जीताने का, अपने क्यों कि तब आपको कोई परिशानी नहीं है, आपको जनता यानि मतदाताओं की परवार नहीं करनी है, कोरना में लोग मर जाएं, भूखों मर जाएं, बेरुज़गार हो जाएं, तब जनता वोट दे या जनता वोट नो दे जीतना उनी को है तो ये एक रास्ता खोजा जा रहा है कि चुनाओ इस प्रकारों की जनता को मतदान करनी की जरूरत ही न पड़े निर्विरोध उनपोज तो नामांकन लोगों को के छिने जा रहे हैं ताकि विपक्ष का कोई भी व्यक अपना नामांकन ही न भर सके ये सारा का सारा उपक्रम उसके लिए किया जा रहा है और दोस्तों माफ कीजेगा अगर ये सिलसला यहीं नहीं थमा अगर ये रिहलसल है और काम्याब रहा तो उत्तर प्रदेश के विधान सभा चुनाओं में भी ऐसा देखा जा सकता है क्यों और नवजाने कितने नेताओं के खिलाप भी पक्ष के इस तरह का हुआ है। तो माना ये जा रहा है कि एक यह एक रिहालसल है और इसे विधान न सभा के चुमाव में आजमाया जा सकता है। Election Commission क्या कर रहा है देश का और राज्य का ये वही बता सकता है तो दोस्तो इस खतरनाक सूर्टेहाल को आपके सामने मैं एक प्रश्ण के रूप में रखकर अपनी बात खतम करता हूँ कि जनतंत्र जो बचा खुचा है थोड़ा बहुत खासकर हिंदी हार्ट लैंड में क्या वो राज्य तंत्र में तब्दिल हो रहा है नमस्कार आदाब सत्रियका